मैं हूँ आपके साथ शुत्री श्रवास्ताव और सीधे जैसे प्यांका ने बताया क्योंकि वो जैपूर में बिजेपी मुख्याले के सामने खड़ी है और साफ तरपने ने बताया कुछ ही घंटों का इंतिजार है और यह जो आप पीसे कुर्सी देख रहा है जिस पे कौश्टन मार्क लगा हुआ है कि इस पे कौन विराज मान होगा सस्पेंस अभी भी बरकरार है लेकिन यह सस्पेंस तीन तारिक से जब से परिणाम घोशितु है बिजेपी के तब से उसके बाद से ही इस गदी पर कौन बैठेगा पाल साल का नित्त कौन समालेगा दो हजार चौबीस में इस गदी पर जो विराज मान होगा उसका इफेक्ट कैसा दिखेगा वो भी सबसे बड़ा सवाल है क्योंकि बिजेपी ऐसी पार्टी मानी जाती है जहां पर एक और बड़ी ख़बर आपको बता दे कि राजना सिंग सुभा 11 बजे आई जी आई एएपोर्ट से होंगे रवाना बड़ी ख़बर ने सीम पर फैसला आज होगा जापत तीनो पर वेक्चक आज जैपूर एएपोर्ट से दिल्ली से रवाना होगे दिल्ली से स्पेशल ए क्या मंत्री के गदी पर विराज मान होगा बिजेपी की तरफ से कौन या एंपी की तरफ पर इस बार भी मध्य प्रदेश में भी खेला किया जाएगा क्या दो डिप्टी सीम उतारे जाएंगे कौन होगा विधान सभाध्यक्ष इन सब पर सस्पेंस अभी तक बरकरार है ल लेकिन टॉप मेनेजमेंट ये बात जानता है कि किसको बैठाना है क्योंकि मध्य प्रदेश और 36 गड में जिस तरह चौकाने वाले फैसले लिए गया विष्णु देश साई को जो की आदिवासी वोट बैंक से आते हैं आदिवासी छेत्र से आते हैं और उस तरह उनको उत संग के एक अच्छे कारकरता मानेड़े उसी तरह से हम एक अनुमान एक अंदेशा जता सकते हैं कि हो सकता है राजस्तान में भी संग और जो पार्टी का नितुत्त्व कर शके उसको ही उतारा जाए हो सकता है जनिटनल और स- WINION belum के कुम्बिनेशन को उतार कर इस बार मिला कर इस बार सीम और दो डिप्टी सीम बनाए जाए तो तमाम देखे नाम इसमें है इस रेस में तमाम नाम शामिल है जैपुर से लेकर दिल्ली तक सबकी धड़कने बनी हुए तापर तो बैटके हुई वसुंदा राजे की बैटक कुछ घंटे का काउंटाउन भी हम आपको दिखा रहे है न्यूज 18 राजस्थान के टीवी स्क्रिन पर कि कौन बनेगा मुख्यमंत्री पाँच घंटे 42 मिनट 55 सिकेंड हर एक पल जैसे जैसे घड़ी की सुई तिक तिक करके आगे बल रही है वैसे वैसे जो भी सीम की रेस सला लिया जाएगा विजेपी विधायक दल की बैटक आज होगी विधायक दल की बैटक में लगे की मुहर विजेपी पर्वेक्षक और राजना सिंग आज जैपूर आएंगे राजना सिंग, सरोश पांडे, विनोथ पांडे, जैपुर पहुंचेंगे जिनको परवेक्षक के तौर बतारा गए सुबा ग्यारा बजी आई जी आई एरपोर्ट से रवाना होंगे और दिल्ली से स्पेशल एर कार्ट से रवाना किये जाएंगे 11.45 मिनट पर जैपुर एरपोर्ट पहुचेंगे राजना सिंग और एरपोर्ट से सीदे होटल ललित जाने का कार्कम है दोपर 12.45 मिनट से 3.45 मिनट तक होटल ललित में रहेंगे मौझूद और 3.45 मिनट पर होटल से 4 बजे भाजपा प्रदेश कारहाले पहुचेंगे और 4 बजे से 6 बजे भाजपा विधायक दल की बैटर करेंगे और शाम 6 बजे विजेपी आफिस से रवाना होंगे राजना सिंग, शाम 7 बजे जैपुर हवाई अड़े से रवाना होंगे तो ये हमने आपको तावर तोर कारकराम बताए लेकिन सीधे आपको फिर से रुक कर लेते हैं जैपुर जो की बिजेपी मुक्याले से हमारे से योगी प्रियंका जुड़ी हुई है पल-पल की अपडेट दे रही है ये भी बता रही है कि क्या मौहौल है प्रियंका ओवर टू यू अभी वहाँ पर क्या मौहौल है प्रियंका और साब स्थोर पर ये भी देखना पड़ेगा नावनिर्वाचित 115 विधायक विजेपी के यहाँ पर कुछी समय में पहुचेंगे और लगातार ये तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से यहाँ पर लोग इस वक्त इकटा होगा है बीजेपी के नेता पहुच रहे हैं और साथी साथ जो सबसे बड़ा सवाल श्रूती सबके मन में है वो यही है कि अगला मुख्यमंत्री राजस्थान का कौन हो जिनमें वसुंदरा राजे से लेकर अब सीपी जोशी का नाम भी जुड़ चुका है कि इंद्रे जलशक्ती मंत्री गजिन सिंग शेखावात साथ ही साथ कई और ऐसे नाम है जो रेस में आगे हैं लेकिन माना ये जारा है श्रूती जैसा कि मध्ध प्रदेश और च्छतिस रिवास बदल देंगे पर कॉंग्रेस ऐसा कर नहीं पाई और बीजेपी सत्ता में आ चुकी है और जैसे ही विधायक दल की बैठक शुरू होगी हम लगातार अपडेट भी आपको यहां से दिखाते रहेंगे श्रूती कि विधायक दल की बैठक में चल क्या रहा है विधा सब्सक्राइब ग्रियास्ती सेयोगी लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं और मैं सोचता हूँ आज दिन में हमारे मानी परिवक्षक यहां पहुंच जाएंगे राजस्तान में उसके बाद पार्टी काड़ले पहुंच देंगे पार्टी काड़ले में विधायक दल की बैठक होगी और उसके बाद आगामी सारी प्रक्रातिया हो जाएगी और आप इन ठीक कहा कि पांच बज़ चक सारी सित्यां सपस्ट हो जाएगी एंपी में बिल्कुल नया फॉर्मूला चतितजगर में नया फॉर्मूला राजस्तान के लिए भी कोई अलग का फॉर्मूला कि वही फॉर्मूला ताई किया गया है देखे यह तो श्याम को पांच कि भी चर्चा चल रही है कि यह सारी चुछें विधायक दल की बैठक में सामने आएगी कि पार्टी ने क्या तेक किया है और वह पांच बहें तक सारी स्थित्यां असपस्ट हो जाएगी आपकी भूमिका को लेकर भी लगारता चर्चा है क्योंकि जो केंद्र है उनके बार चर्चा अभी फिलाज चल रही है मैंने कहीं सुनी मेरे जो दाइट उधा मुझे पार्टी ने दिया मैंने प्रियास किया कि मैं इमांदर इसे उसका निर्वन कर चुक हूँ और मुझे मैंने पहले दिन से क्या रहा हूं उन से स्वाल कर ये कि आप से स्टेट्मेंट जब जाओ तक दिल्ली से फ़ाफ निकल लेता आपने कहा कि सीम्स में नहीं हूँ उसके बाद भी आपके नाम की चर्चा है आपने कहा था कि आप इस रेस में नहीं है अनि श्री दुर्प से पहले दिन से कहा था और अभी भी कह रहा हूँ मैं अपने बहान पर कहा हूँ आज ये बीबता जीजी कि जो भी बनता है उसे किती देर पहले संकेत दिये जाता है पहले प्रदेश अद्धिक से पास संकेत दाता है कि आप तैयार हो झाज़ाई है या आप मुक्ष बनने जा रहे है ये उस बाठक में ध्यानला है या एक प्रदार मंतरी जी साप की बात चीत हुई, अमिशा जी साप की बात चीत हुई, राष्टी अजड़ीक जी साप की बात चीत हुई? आज तो मेरी आप से बात नोट किये जो मुस्कुराहत थी जो चेहरे की रौनक थी हाला कि वो बोल चुके हैं कि वो सीयम रेस से नहीं और आप बोल भी रहें कि नेता तो बोलते ही रहते हैं लेकिन सौरब अभी आप वहाँ पर और कौन-कौन से नेता है या जो बड़े चेहरे है कोई और भी है सीपी जोशी की अलामा क्या महाँ पर देखिए अभी कोई नेता यहाँ पर नहीं है बीजेपी प्रदेश अद्यक श्रीपी जोशी अभी जो है वो बाहर आए हैं सुबह से वो तमाम व्यवस्ताओं में किस प्रकार की व्यवस्ता है उसको लेकर सक्री थे चुकि परिवेक्षक जो है वो आने विदायक दल की ब प्रक्रिया चुकि आज बहुत बड़ा दिन है उनके लिए भी इसलिए आज से बड़ा दिन है क्योंकि ये पूरी संभावना व्यक्त की जा रही है कि अगर राजस्तान में केंद्री नेतरत्व चोकाने वाला फैसला लेता है तो सीपी जोशी जो है वो कह सकते हैं बहुत किसी भी प्रकार की जानकरी जो है वो किसी को नहीं देता है लेकिन फॉर्मूला बीजेपी का क्या होगा ये क्या पाना मुश्किल है क्योंकि बीजेपी हमेशा जानी ही जाती है चौकाने वाले फैसले लेने के लिए प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जाने ही जाते हैं अपने ही रिकौर्ड सोड़ने के लिए तो ऐसे में कुछ भी क कर जानेंगे कि आखिर उनके मन में क्या चल रहा श्रूती। तो अगर सीपी जोशी की हम करें उनके रियाक्शन की तो आज की मुस्कुराहट वाकई कुछ अलग थी लेकिन एक सालेंट भी था एक ठहराव भी था उनके एक्स्प्रेशन में इसका मतलब कि उनको डिसीजन पता चल गया है लेकिन एलान तो जब टॉप मैनेजमेंट करेग तभी पता चल पाएगा कि इस आखिर गदी पर विराज मान कौन होगा जिस पर लगातार कॉशन मार्क बना हुआ है लेकिन कुर्णोराजी और सोशल इंजिनिरिंग की अगर हम बात करें तो अमिश्या के उस